आज के वीडियो में आप जानेंगे 1975 की rajesh khanna और mumtaz की बहुत ही खूबसूरत और खास फिल्म prem kahani से जुड़े अनसुने दिलचस्प सच्चे किस्से।
prem kahani में एक लड़का होता है,
एक लड़की होती है।
तो वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो कैसा लगा ये कमेंट में हमें जरूर बताइएगा।
कभी दोनों हंसते हैं, कभी दोनों रोते हैं।
और आपको mumtaz और rajesh khanna की जोड़ी कैसी लगती है ये भी हमें कमेंट में जरूर बताएं।
हैरान हूँ तुम्हें इतने बरसों में पहचान न सकी।
मुझे किस किस गुनाह की सजा मिल रही है?
फिल्म prem kahani 7 मार्च 1975 को रिलीज हुई थी और ये एक एक्शन ड्रामा म्यूजिकल फिल्म थी। ये फिल्म राज खोसला द्वारा निर्देशित और लिखित थी। लेखराज खोसला द्वारा इस फिल्म का निर्माण किया गया था।
क्योंकि बेवफाई भी प्यार की तरह की नहीं जाती, हो जाती है।
फिल्म के मुख्य कलाकार थे rajesh khanna, mumtaz, shashi kapoor, Vinod Khanna इत्यादि। फिल्म में म्यूजिक दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने और गानों के बोल लिखे थे आनंद बख्शी ने। फिल्म में कुल 6 गाने थे और गानों में अपनी मधुर आवाज दी थी लता मंगेशकर, किशोर कुमार, मुकेश और मोहम्मद रफी ने। फिल्म में लता मंगेशकर और किशोर कुमार का गाना
दोनों किसी को नजर नहीं आए, सर दरिया में डूब जाए।
बहुत ही पॉपुलर हुआ था। फिल्म का दूसरा गाना दिल को छू जाता है। गाना है
दोस्ती दुश्मनी में बदल जाती है।
एक से एक सुपरहिट गाने थे इस फिल्म में। वैसे ये तो मानना ही पड़ेगा कि पहले की फिल्मों के गानों का कोई जवाब नहीं था। जिंदगी के हर पहलू को महसूस करवा देते थे पहले के गाने। गानों का मतलब होता था। आज भी इन्हें लोग बेहद दिल से सुनते हैं। आपको पुरानी फिल्मों के गाने या आज के गाने कौन से ज्यादा पसंद हैं, कमेंट में हमें जरूर बताएं। फिल्म का कुल बजट लगभग 90 लाख रुपए था और बॉक्स ऑफिस इंडिया में फिल्म ने लगभग 1 करोड़ रुपए की कमाई की थी और वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया था 1 करोड़ 9 लाख रुपए का। दर्शकों ने इस फिल्म की कहानी और फिल्म के गानों को काफी पसंद किया था, पर ये फिल्म उतना अच्छा कारोबार नहीं कर पाई जितना कि फिल्म से उम्मीद की गई थी। फिल्म को 6.6 आउट ऑफ 10 IMDb रेटिंग मिली हुई है और इकहत्तर परसेंट गूगल यूजर्स ने फिल्म को पसंद किया था।
ये तेरे सुख की साथी है, दुख की साथी है, खुदा की मेहरबानी हो तो दुल्हन घर में आती है।
अब बात करते हैं फिल्म के कुछ अननोन फैक्ट्स की। फैक्ट नंबर वन, इस फिल्म के निर्देशक राज खोसला ने जब फिल्म की घोषणा की थी तब mumtaz शादी करने की तैयारी कर रही थी और mumtaz का कहना था कि वो शादी के बाद फिल्मों में काम नहीं करेंगी बल्कि अपनी शादीशुदा जिंदगी जिएंगी, जिस कारण राज खोसला ने फिल्म प्रेम कहानी को mumtaz के साथ अपनी आखिरी फिल्म के रूप में बनाया था।
हिंदुस्तानी लड़की जब शादी करती है तो जिंदगी भर निभाती है।
फैक्ट नंबर दो, विनोद खन्ना और राज खोसला पहले से ही काफी करीब थे और दोनों के बीच में काफी अच्छा रिश्ता था। और जब विनोद खन्ना को पता चला फिल्म प्रेम कहानी का, तो विनोद खन्ना चाहते थे कि राज खोसला उन्हें अपने फिल्म में साइन करें। तो विनोद खन्ना ने राज खोसला से अपने लिए बात की, पर राज खोसला ने कहा कि फिल्म की कास्ट फाइनल हो चुकी है और वो rajesh khanna और shashi kapoor को साइन कर चुके हैं, अब उनकी जगह किसी को नहीं दे सकते। लेकिन विनोद खन्ना के काफी जोर देने पर राज खोसला ने फिरोज खान का ट्रक ड्राइवर का रोल विनोद खन्ना को दे दिया। फैक्ट नंबर तीन, rajesh khanna और mumtaz एक सुपरहिट जोड़ी थी जिसे दर्शक बेहद पसंद करते थे और दोनों जब साथ में पर्दे पर आते तो धमाल ही मचा देते थे और दोनों की फिल्में बॉक्स ऑफिस पर सफल ही साबित होती थी। फिल्म प्रेम कहानी rajesh khanna और mumtaz की आठवीं फिल्म थी एक साथ, पर ये फिल्म उतना अच्छा कमाल नहीं कर पाई जितना कि दोनों की फिल्में करती थी। फिल्म आईना mumtaz और rajesh khanna की एक साथ नौवीं फिल्म थी जो कि mumtaz के hindi cinema को अलविदा कहने के बाद रिलीज हुई और ये दोनों की एकमात्र ऐसी फिल्म थी जो बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी फ्लॉप फिल्म साबित हुई थी। आपको बता दें कि फिल्म आईना एक तमिल फिल्म का रीमेक थी। फैक्ट नंबर चार, देखा जाए तो prem kahani फिल्म में लीड एक्टर rajesh khanna थे, लेकिन ज्यादा क्रेडिट मिला था mumtaz और shashi kapoor को। फैक्ट नंबर पाँच, साल 1975 में फिल्म प्रेम कहानी कमाई करने के मामले में 19वें नंबर पर थी और इसी साल की धर्मेंद्र और अमिताभ बच्चन की सबसे बड़ी हिट फिल्म थी शोले, जिसे कभी भी भुलाया नहीं जा सकता। फिल्म शोले का वीडियो चैनल पर पहले से ही बना हुआ है। वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। लिंक पर क्लिक करके वीडियो जरूर देखें, यकीनन आपको बहुत पसंद आएगा। नेक्स्ट वीडियो आप किस मूवी पर देखना चाहते हैं कमेंट में मुझे जरूर बताएं।